पिछले महीनों में प्याज के दाम आसमान पर पहुंच गए। मौसम की मार, प्याज के कम उत्पादन और तेज बारिश के कारण कई शहरों में प्याज नहीं पहुंच पाए, जिसके कारण प्याज के दाम में वृद्धि हुई। बढ़ते दाम को देखते हुए सरकार ने प्याज के निर्यात पर बैन लगा दिया था ताकि सप्लाई में कमी नहीं आए। लेकिन अब धीरे धीरे प्याज के दाम कम हो रहे हैं, जिसके बाद सरकार एक और बड़ा फैसला लेने की तैयारी कर रही है। पिछले महीनों की तुलना में प्याज के दाम में 35 प्रतिशत की कमी आई है। सरकार ने 8 दिसंबर 2022 को प्याज के निर्यात पर 31 मार्च 2024 तक बैन लगाने का फैसला किया था, लेकिन अब इस बैन को हटाने के लिए सरकार बैठक करने वाली है। खरीफ की फसल की आवक पिछले 10 दिनों से बढ़ रही है। रोज 15,000 क्विंटल प्रति दिन से ज्यादा की आवक आ रही है। घरेलू बाजार में भी प्याज के दाम कम हो गए, जिसके बाद सरकार प्याज के निर्यात पर लगे बैन को लेकर रिव्यू मीटिंग करेगी। विदेश व्यापार महानिदेशालय ने 31 मार्च 2024 तक प्याज को मुक्त से प्रतिबंधित श्रेणी में डाला था। जिन देशों को प्याज की बहुत ज्यादा आवश्यकता है, उनके लिए भारत सरकार से मंजूरी लेकर निर्यात करने का विकल्प भी दिया गया। प्याज के दाम बढ़ने के बाद सरकार ने रियायती दरों पर प्याज की बिक्री शुरू कर दी थी, ताकि आम जनता को थोड़ी राहत मिल सके। अभी यदि निर्यात पर लगा बैन हट भी जाता है तो भी स्थिति संभलने तक रियायती दरों पर बिक्री जारी रहेगी। Bureau report, Market Times TV.